Hello friends, welcome to creative life. आज हम लोग देखेंगे चैप्टर कितना सीखा दो, जो कि आपकी जो है क्लास फोर की बुक से है। इसमें हम जो है कितना सीखा का अभ्यास प्रश्न देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो हमारा जो पहला प्रश्न है इसमें दिया गया है रिक्त स्थान में उचित चिन्ह छोटा बड़ा और बराबर का लगाओ। तो इस प्रकार से चिन्ह आपको दिए गए हैं और इसको जो है लगाना है। चलिए पहले देखते हैं क। क में यहाँ पर देखिए दिया गया है चार हज़ार नौ सौ इकतीस और यहाँ पर दिया गया है चार हज़ार आठ सौ बहत्तर। ठीक, इसमें जो आपके अंक हैं वो समान हैं, ये भी चार अंक का है और ये भी चार अंक का है। आप जो है इसको मिला सकते हैं, ये चार हज़ार है, ये भी चार हज़ार है, फिर ये आठ सौ है लेकिन ये नौ सौ है, इसलिए ये आपका जो चार हज़ार नौ सौ इकतीस है ये आपका जो है बड़ा हो जाएगा। ठीक, अब उसी प्रकार से आगे देख लेंगे हम जो कि ख है। ख में एक हज़ार ग्यारह है और इसमें जो है ग्यारह हज़ार ग्यारह है। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर एक दो तीन चार अंक हैं और यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच अंक हैं। तो ये जो आपका पाँच अंक है वो संख्या आपकी जो है हमेशा बड़ी होगी, क्योंकि अगर अंक समान है तभी हम जो है उसके मान को देखते हैं, लेकिन अगर अंक समान नहीं है तो जिसका अंक ज़्यादा होता है वही संख्या जो है बड़ी होती है। अब इसके बाद जो है हम लोग चलेंगे अगले प्रश्न की तरफ, जो कि है आपका ग। ग में यहाँ पर देखिए अट्ठावन हज़ार सात सौ बीस और यहाँ पर जो है अट्ठावन हज़ार सात सौ बीस। आपको जो है दोनों सेम अंक भी हैं और सेम जो है इसका मान भी है, इसलिए यहाँ पर दोनों संख्याएं क्या हैं आपस में बराबर हैं। उसके बाद घ को हम देख लेते हैं। यहाँ पर जो है पचहत्तर हज़ार चार सौ अट्ठानवे है और यहाँ पर जो है अट्ठावन हज़ार नौ सौ चौंसठ है। ये पचहत्तर है और ये अट्ठावन है, इसलिए जो पचहत्तर की संख्या है वो बड़ी होगी, इसलिए यहाँ पर हम मुंह खोल देंगे, इधर बड़े का निशान लग जाएगा। ठीक है, चलिए इसके बाद हम दूसरे प्रश्न की तरफ चलते हैं। यहाँ पर दूसरा प्रश्न कह रहा है दिए गए अंकों का केवल एक बार प्रयोग करते हुए सबसे छोटी तथा सबसे बड़ी संख्याएं बनाओ और उन्हें जो है सामने रिक्त स्थानों में लिखना भी है। चलिए सबसे पहले हम लोग कर लेते हैं। यहाँ पर अंक दिया गया है जीरो आठ सात छः पाँच और तीन। तो इससे जो है सबसे छोटी संख्या हमको पहले बनानी है। सबसे छोटी संख्या बनाने के लिए सबसे पहले हम छोटा अंक लेंगे। यहाँ पर सबसे छोटा अंक जो है तीन है। शून्य को सबसे छोटा अंक नहीं माना जाता है। अगर कोई ये कहे कि हम शून्य को सबसे छोटा अंक ले लें तो ये नहीं माना जाता है, क्योंकि अगर किसी भी संख्या के आगे आप शून्य लग रख दे रहे हैं तो जो पीछे आगे जो आपकी आगे संख्या है वो जो है एक अंक कम हो जाएगी। इसलिए जब शून्य को आप दूसरे स्थान पर रखेंगे तभी सबसे छोटी संख्या आप निकाल सकते हैं। यहाँ पर सबसे छोटी संख्या तीन, फिर उसके बाद शून्य हम लिखेंगे, उसके बाद फिर पाँच, फिर उसके बाद सात, फिर उसके बाद आठ। इस प्रकार से आपको यहाँ पर जो सबसे छोटी संख्या मिल जाएगी तीस हज़ार पाँच सौ अठहत्तर हो जाएगी। अब इसके बाद सबसे बड़ी संख्या, तो इसको हमको जो है देख लेना है। चलिए देखते हैं, तो इसमें सबसे बड़ी संख्या को हम खोजेंगे। सबसे बड़ी संख्या इसमें आठ हो गया, ठीक, उसके बाद फिर हो जाएगा सात, फिर उसके बाद पाँच, फिर उसके बाद तीन और उसके बाद अंत में सबसे छोटी संख्या हम लिख देंगे जो कि शून्य है। तो किसी संख्या के दाहिनी तरफ शून्य का महत्व होता है, लेकिन इसके अगर यहाँ पर बाएं तरफ शून्य लगा दिया जाए तो उसका कोई मतलब नहीं होता है। इसलिए इसको उसी क्रम में जैसे बड़ी संख्या फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी, फिर सबसे छोटी आप लिख देंगे। तो ये आपका हो गया सत्तासी हज़ार पाँच सौ तीस। चलिए इसी प्रकार से आगे वाला प्रश्न भी हम लोग देख लेते हैं। तो आगे जो अंक दिया गया है एक शून्य तीन पाँच नौ चार, तो इसमें जो है सबसे छोटा अंक हम पहले लिखेंगे, शून्य है लेकिन शून्य को हम दूसरे नंबर पर लिखेंगे। सबसे पहले हम एक लिखेंगे, फिर शून्य लिखेंगे, फिर उसके बाद तीन है, फिर उसके बाद चार है, फिर उसके बाद पाँच है, फिर यहाँ पर नौ है। तो ये आपका जो है एक लाख तीन हज़ार चार सौ उनसठ, ये हो गया आपका, ठीक है, एक लाख तीन हज़ार चार सौ उनसठ। ठीक इसी प्रकार से अब इसको जो है हम बड़ी संख्या भी निकाल लेंगे। सबसे बड़ा अंक आपका नौ है, नौ के बाद फिर पाँच, फिर चार, फिर तीन, फिर एक, फिर शून्य। यहाँ पर आपका हो जाएगा नौ लाख चौवन हज़ार तीन सौ दस। तो इस प्रकार से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। चलिए इसके बाद अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं, जो कि अपना अगला प्रश्न है वो है ग नंबर का। यहाँ पर आपको दिया गया है अंक चार छः आठ एक पाँच शून्य। तो इसमें हम सबसे छोटी संख्या पहले लिखेंगे। चलिए सबसे पहले छोटी संख्या शून्य है, लेकिन हम यहाँ पर एक लेंगे, एक, फिर उसके बाद शून्य लगाएंगे, फिर चार, फिर पाँच, फिर छः, फिर आठ। इस प्रकार से आपका जो है एक सबसे छोटी संख्या बनके तैयार है। और इसका जो है बड़ी संख्या भी हम निकाल लेंगे। ये हो जाएगा आठ छः पाँच चार एक शून्य। यहाँ पर आप देख सकते हैं इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख एक लाख चार हज़ार पाँच सौ अड़सठ और यहाँ पर आठ लाख पैंसठ हज़ार चार सौ दस। इस प्रकार से ये आपका आंसर हो जाएगा। और आप इसी प्रकार से कोई भी अंक अगर दिया हो, उसमें छोटी संख्या बड़ी संख्या निकालना हो तो आप उसको आसानी से निकाल सकते। चलिए हम लोग अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं, जो कि अपना है प्रश्न नंबर तीन। संख्याओं को जो है आरोही एवं अवरोही क्रम में हमको लिखना है। तो आरोही मतलब बढ़ते हुए क्रम में, अवरोही मतलब घटते हुए क्रम में हमको यहाँ पर जो संख्याएं दी हैं उनको लिखना है। सबसे पहले क देख लेते हैं। यहाँ पर जो संख्याएं दी हैं इसमें सबसे छोटी संख्या हम पहले ले लेंगे। यहाँ पर तीन हज़ार छः सौ तेरह है, दो हज़ार तेरह है, छः हज़ार तीन सौ उनसठ है, एक हज़ार पाँच सौ अट्ठानवे। इसमें सबसे छोटी संख्या एक हज़ार पाँच सौ अट्ठानवे है। सबसे पहले हम यहाँ पर आरोही संख्या लिखेंगे, ठीक है। आरोही संख्या में सबसे छोटी संख्या हम पहले लिख देंगे एक हज़ार पाँच सौ अट्ठानवे और उसके बाद फिर उससे बड़ी संख्या ये हो जाएगा दो हज़ार तेरह, फिर उसके बाद जो है फिर ये हो जाएगा तीन हज़ार छः सौ तेरह, फिर उसके बाद जो है आपका हो जाएगा छः हज़ार तीन सौ उनसठ। इस प्रकार से आपको जो है आरोही क्रम मिल गया है, ठीक। आप इसी को जो है अवरोही क्रम में लिखेंगे। और अवरोही क्रम में जब आप इसको लिखेंगे तो यहाँ पर जो है सबसे बड़ी संख्या हम सबसे पहले लिखेंगे। सबसे बड़ी संख्या यहाँ पर हमने निकाला है छः हज़ार तीन सौ उनसठ, उसके बाद तीन हज़ार छः सौ तेरह, फिर उसके बाद जो है दो हज़ार तेरह, फिर उसके बाद एक हज़ार पाँच सौ अट्ठानवे। तो इन संख्याओं को आप इसी क्रम में लिख देंगे तो ये जो है आपका आंसर हो जाएगा, जो कि आरोही एवं अवरोही क्रम में है। अब इसके बाद जो है अगले प्रश्न की तरफ हम चलेंगे, जो कि है अपना ख। तो ख में भी यहाँ पर सबसे पहले हम संख्याओं को देख लेंगे। पच्चीस हज़ार नौ सौ छत्तीस और ये छियालीस हज़ार पाँच सौ सत्तावन और ये बावन हज़ार दो सौ इकहत्तर और यहाँ पर जो है पाँच लाख चौंसठ हज़ार नौ सौ अड़तीस है, ठीक। तो यहाँ पर इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। नीचे सबसे पहले हम जो है आरोही क्रम में लिखेंगे। आरोही क्रम इसी को जो है बढ़ते हुए क्रम में बोला जा सकता है। छोटी संख्या फिर उससे बड़ी, फिर उससे बड़ी, फिर इसी प्रकार से हम लिखते हैं। यहाँ पर सबसे छोटी संख्या जो है पच्चीस हज़ार नौ सौ छत्तीस है, फिर उसके बाद जो है छियालीस हज़ार पाँच सौ सत्तावन है। यहाँ पर हम लिख देंगे छियालीस हज़ार पाँच सौ सत्तावन। यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर पच्चीस है, यहाँ पर छियालीस है, उसके बाद फिर यहाँ पर चला गया है बावन, तो यहाँ पर जो है बावन हज़ार दो सौ इकहत्तर हो जाएगा। फिर उसके बाद सबसे बड़ी संख्या जो है आपकी लाख में है, पाँच लाख चौंसठ हज़ार नौ सौ अड़तीस हो जाएगी। ठीक है, अब इसी को जो है हम अवरोही क्रम में लिखेंगे। अवरोही क्रम मतलब यहाँ पर जो है संख्याएं घटती हुई जाएंगी, आरोही मतलब संख्याएं बढ़ती हुई आगे बढ़ी जाएंगी। ठीक है, तो यहाँ पर अवरोही क्रम सबसे बड़ी संख्या पाँच लाख चौंसठ हज़ार नौ सौ अड़तीस और उसके बाद जो है बावन हज़ार दो सौ इकहत्तर, उसके बाद छियालीस हज़ार पाँच सौ सत्तावन, उसके बाद जो है पच्चीस हज़ार नौ सौ छत्तीस। तो ये जो है आपका आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से आप दी गई संख्या को आसानी से आरोही एवं अवरोही क्रम में लिख सकते हैं। चलिए इसके बाद हम अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं, जो कि अपना प्रश्न नंबर है चार। इसमें जो है नीचे दी गई संख्याओं के क्रम को आगे बढ़ाना है। ठीक, यहाँ पर चार है, यहाँ पर नौ है, फिर यहाँ पर चार है, फिर यहाँ पर नौ है, लेकिन यहाँ पर एक एक हो गया है। ठीक इसी प्रकार से क्रम को आगे हम बढ़ाएंगे। यहाँ पर चार हम फिर लिख देंगे, लेकिन यहाँ पर एक की जगह पर हम दो लिख देंगे। फिर यहाँ पर हम नौ लिख देंगे, लेकिन यहाँ पर एक की जगह पर दो लिख देंगे। फिर आगे चार लिखेंगे, लेकिन दो की जगह पर हम तीन लिख देंगे। फिर आगे हम लोग नौ लिखेंगे और यहाँ पर जो है दो की जगह पर जो इसमें फिर तीन कर देंगे। इस प्रकार से आप इसको सॉल्व कर लेंगे। ठीक उसी प्रकार से यहाँ पर भी है पंद्रह है, पंद्रह में से दो माइनस हुआ है तेरह हो गया है, तेरह में से दो माइनस हुआ है ग्यारह हो गया है, ग्यारह में से दो माइनस हुआ है यहाँ पर नौ हो गया है। ठीक, अब नौ में से दो आप जब घटाएंगे ये हो जाएगा सात, सात में से दो आप घटाएंगे तो ये हो जाएगा पाँच, पाँच में से दो घटाएंगे ये हो जाएगा तीन, और तीन में से दो घटाएंगे तो ये हो जाएगा एक। इसी प्रकार से आप इसको सॉल्व कर लेंगे। चलिए इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं, जो कि है चार का ग नंबर। यहाँ पर छियालीस था, चालीस हो गया, यहाँ पर छः कम हुआ है, यहाँ पर चालीस था, चौंतीस हुआ, यहाँ पर भी माइनस छः है, यहाँ पर चौंतीस में भी फिर माइनस छः किया गया है, ये हो गया आपका अट्ठाईस, अट्ठाईस में से फिर माइनस छः करेंगे ये आपका हो जाएगा बाईस, फिर बाईस में से छः करेंगे छः छः बारह, तो ये हो जाएगा आपका सोलह, फिर इसमें से छः कम करेंगे तो ये हो जाएगा आपका दस, फिर दस में से आप छः कम करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा चार। इस प्रकार के से जो है दिए गए संख्याओं के क्रम को आप आगे बढ़ा सकते हैं। तो चलिए आगे देखते हैं। आगे है पाँच नंबर, जो कि भारतीय प्रश्न है। एक तार उन्नीस मीटर और तिरसठ सेंटीमीटर लंबा है। इसमें जो है तेरह बराबर बराबर टुकड़े काटे गए हैं, प्रत्येक टुकड़े की लंबाई कितनी होगी। यहाँ पर जो है दो मात्रक दिए गए हैं आपको, यहाँ पर मीटर है और यहाँ पर एक सेंटीमीटर, तो हमको सब मीटर में कर लेना है। उन्नीस मीटर ये हो जाएगा, सेंटीमीटर में जब आप करेंगे तो एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर, तो इसी में जो है आपको सौ का गुणा कर देंगे, ये हो जाएगा सेमी में। उसके बाद ये हो जाएगा एक हज़ार नौ सौ सेमी। अब हम पूरा जो लंबाई है उसको सेंटीमीटर में करने के लिए तिरसठ इसमें जोड़ देंगे। जब आप तिरसठ इसमें जोड़ देंगे तो उन्नीस सौ तिरसठ हो जाएगा। अब इसको तेरह बराबर भागों में करना है, इसमें हम तेरह का भाग देंगे, तेरह एक कम तेरह हो जाएगा, ठीक। और यहाँ पर जो है आपका बच जाएगा नौ में से तीन जाएगा तो छः हो जाएगा, और यहाँ पर कुछ नहीं, और यहाँ पर फिर आ जाएगा छः। अब तेरह का पहाड़ा पढ़ना है जिससे कि जो है छाछठ से ज़्यादा ना हो। तो यहाँ पर जब आप भाग देंगे ये जाएगा तेरह पच्चे पैंसठ, ठीक है। यहाँ पर हम पच्चे बार जाएंगे और ये हो जाएगा तेरह पच्चे पैंसठ, और यहाँ पर बच जाएगा एक, और यहाँ पर कुछ नहीं, और यहाँ पर तेरह, फिर ये हो जाएगा तेरह एक कम तेरह, ठीक। ये पूरा विभाजित हो जाएगा। तो प्रत्येक टुकड़े की लंबाई जो है आपकी, आप कह सकते हैं इसको एक सौ इक्यावन सेंटीमीटर, ठीक। लेकिन इसको अगर आपको मीटर में बदलना हो तो इसमें जो है आप सौ का भाग दे देंगे, ठीक। जब आप इसमें सौ का भाग दे देंगे तो ये हो जाएगा एक मीटर और इक्यावन सेंटीमीटर। इस प्रकार से आपका दो आंसर, चाहे आप ये लिखिए चाहे ये लिखिए, दोनों आपका सही माना जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपका आंसर आ जाएगा एक मीटर और इक्यावन सेंटीमीटर। चलिए इसके बाद आगे चलते हैं। आगे है छः नंबर प्रश्न। इसमें कहा जा रहा है कि अड़तालीस हज़ार छः सौ चौंतीस से अट्ठानवे अट्ठानवे हज़ार सात सौ बीस कितना अधिक है। जब भी इस प्रकार के प्रश्न पूछे तो आप बड़ी संख्या में से छोटी संख्या को घटा दीजिए। तो यहाँ पर देखिए अट्ठानवे हज़ार सात सौ बीस बड़ा है, तो अट्ठानवे हज़ार सात सौ बीस में हम घटा देंगे, कितना घटाएंगे, अड़तालीस हज़ार छः सौ चौंतीस। तो अड़तालीस हज़ार छः सौ चौंतीस जब आप घटाएंगे, इसको इकाई की तरफ से हम शुरू करेंगे तो शून्य में से जाएगा नहीं, तो यहाँ से उधार, फिर ये दस, दस में से चार गए, ये हो जाएगा आपका छः, और यहाँ पर एक बचा फिर नहीं जाएगा तो यहाँ से उधार आएगा ग्यारह, ग्यारह में से तीन जब आप घटाएंगे तो ये हो जाएगा आपका आठ।
फिर यहाँ पर छः है, छः में से छः जाएगा शून्य हो जाएगा, आठ में से आठ जाएगा ये भी शून्य हो जाएगा। अब यहाँ पर नौ, नौ में से चार जब आप घटाएंगे तो ये हो जाएगा पाँच। इस प्रकार से आपका आंसर आ जाएगा पचास हज़ार छियासी। पचास हज़ार छियासी जो है ये अधिक है किससे, अड़तालीस हज़ार छः सौ चौंतीस से। इस प्रकार से आपको आंसर मिल जाएगा।